Genius Shiksha यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस class में हम hindi सीखने के Master class-2 में हम लेकर आए हैं hindi की मात्रा और hindi की बारहखड़ी। यानी हम इसी class में दोनों class को जो है ना हम पूरा कंप्लीट करने वाले हैं। तो चलिए आज की इस class को आप last तक और पूरे ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आज का यह मास्टर क्लास जो है ना आपके लिए मास्टर साबित होने वाला है। क्योंकि इसी class में जो है हम hindi की मात्रा और बारहखड़ी दोनों जो है ना हम आपको सिखाने वाले हैं। यदि आज का यह मास्टर क्लास आपने सीख लिया तो समझ जाइए आपको हिंदी पढ़ना और लिखना दोनों आ जाएगा, क्योंकि हिंदी सीखने के लिए यह दोनों class hindi की मात्रा और बारहखड़ी ये सबसे जरूरी है। इसके बिना आप हिंदी नहीं सीख सकते हैं। तो समझ जाइए कि यदि हिंदी सीखना है तो इन दोनों को सीखना सबसे जरूरी है, सबसे जरूरी। तो गाइज मैंने सोचा कि चलो हम मास्टर क्लास में ही दोनों class को एक ही class के, के थ्रू जो है ना हम आपको सिखा दें। तो आप जो है ना आज की इस class को last तक बने रहिएगा और पूरे फोकस के साथ इस class को आप कीजिएगा, ताकि जो है ना आपको ये दोनों class समझ में आ जाए, hindi matra और बारहखड़ी समझ में आ जाए आज का यह class, ताकि आपको हिंदी पढ़ने में आगे कोई प्रॉब्लम ना हो। मैं बता दूं पिछले class में जो है ना हम हिंदी वर्णमाला को पढ़ना सिखाया था, वर्णमाला जो हमारा Master class-1 था, और आज ये class जो होगा Master class-2 होगा, जिसमें हम मात्रा और बारहखड़ी को एकदम बारीकी तरीके से जो है ना हम आपको समझाएंगे, जो एक बार में ही आपको समझ में आ जाएगा। तो चलिए बिना देर किए हुए आज की इस class को हम शुरू करते हैं। class को शुरू करने से पहले आज की इस class को कर दीजिए लाइक, क्योंकि आप जो है ना बाद में भूल जाते हैं और आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, यानी अभी तक हमारे साथ नहीं जुड़े हैं, तो नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो बेल आइकन दिख रहा है ना उसको ऑन कर लीजिए, ताकि मैं जब भी class कराऊंगा तो उसका नोटिफिकेशन डायरेक्ट आपके मोबाइल पर मिलता रहेगा और आप आसानी से घर बैठे, चाहे आप कहीं भी हो, वहां आप जो है ना हमारे class के थ्रू hindi और इंग्लिश साथ में मैथ भी पढ़ना सीखते रहेंगे। तो चलिए आज की इस class को हम शुरू करते हैं, यानी Master class-2 को। तो आप जो है ना इस class को ध्यान से और पूरे last तक देखिएगा, क्योंकि ऐसा class आपको कहीं नहीं मिलेगा। चलिए यहां पे देखिए, तो सबसे पहले हम यहां पे हिंदी के स्वर को हम लिख देते हैं, क्योंकि मात्रा जो होता है ना हिंदी के स्वर का होता है, व्यंजन का नहीं होता है। तो चलिए आगे हम और आपको क्लियर करेंगे। यहां पे देखिए अ, आ, ए, ई, ओ, उ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अन या अम, आहा। तो ये जो है ना हिंदी का स्वर है, ठीक है। इसी का जो है ना हम मात्रा यहां पे सीखेंगे और आप जो है ना मात्रा को अच्छे तरीके से पहचान कर लीजिएगा और इसका उच्चारण भी, और साथ में इसी class में जो है ना आपको हम यहां पे इसका प्रयोग करते हुए किसी अक्षर पे उसको कैसे पढ़ा जाएगा उसको भी यहां पे हम सीखेंगे, ठीक है। तो चलिए यहां पे हम शुरू करते हैं। तो यहां पे देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो मात्रा होता है वो हिंदी स्वर का मात्रा होता है, व्यंजन का नहीं होता है। किसका नहीं होता है? व्यंजन का मात्रा नहीं होता है। किसका होता है? इसका होता है, स्वर का। यानी अ आ इ जो अ से अह तक है ना, इसका मात्रा होता है। लेकिन स्वर का जो मात्रा होता है ना वो व्यंजन पे लगता है। व्यंजन कौन सा है अक्षर? क से ज्ञ तक, इस पे जो है ना इसका मात्रा लगता है, ठीक है। तो आइए अब हम इसको देखते हैं कि स्वर का मात्रा जो है ना किस तरह का होता है, ठीक है। तो यहां पे देखिए, सबसे पहला अक्षर है अ, इसका कोई मात्रा नहीं होता है, लेकिन अ जो है ना हिंदी व्यंजन के प्रत्येक अक्षर में लगा हुआ रहता है। जैसे क, ये जो है ना इसमें दो अक्षर मिलकर बना होता है, पहले तो आधा क और अ की साउंड मिलता है, तब जाकर ये बनता है पूरा क। इसको आप ध्यान रखिएगा, यानी अ का कोई मात्रा नहीं होता है, लेकिन अ जो है ना, अ का जो साउंड है वो हिंदी व्यंजन के प्रत्येक अक्षर में लगा हुआ रहता है। उसके बिना, यानी अ के बिना किसी भी अक्षर के जो व्यंजन अक्षर है उसका उच्चारण जो होगा ना आधा होगा, ठीक है। जब अ का साउंड आता है तभी उस अक्षर का पूरा उच्चारण होता है। जैसे क, अगर इसमें से हम अ की साउंड निकाल देते हैं तो बचेगा क, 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 क्या बचेगा? क। इसमें जब हम अ की साउंड लगाएंगे तब जाकर पूरा उच्चारण होगा क, ठीक है। तो आइए यहां पे देखिए, अब आ का यहां पे मात्रा देखेंगे, ठीक है। तो आ का मात्रा जो होता है ना इस तरह का होता है, ठीक। एक डंडा रहेगा नीचे और इस पे इस तरह से खींचा हुआ रहेगा, तो आप इसको पहचान कर लीजिए, ये जो है ना आ की मात्रा है, ठीक है। चलिए अब हम देखेंगे यहाँ पे छोटी ए की मात्रा। तो छोटी ए की मात्रा जो है ना यहाँ पे एक डंडा रहेगा और इसकी सिरा जो है ना ऊपरी सिरा बाएं से दाएं की ओर इस तरह से झुका हुआ रहेगा। तो ये क्या है, छोटी ई की मात्रा है, ठीक है। उस, इसके उच्चारण में कम समय लगता है। जो पिछले class में, जो Master class-1 में हम समझाया था इसके स्वर में कि कौन से अक्षर पे किस तरह से उसका उच्चारण होगा, ठीक है। तो यहां पे देखिए ये जो छोटी ई की मात्रा है, अब यहां पे देखेंगे बड़ी ई, बड़ी ई की मात्रा जो देखिए यहां पे इस तरह से होता है। यहां पे एक डंडा रहेगा और इसकी सिरा जो है ना दाएं से बाएं की ओर इस तरह से झुकी हुई रहेगी, ठीक है। तो ये क्या है, बड़ी ई की मात्रा। दोनों में अंतर देखिए, आप इसको पहचान कर लीजिए, सबसे ज्यादा कंफ्यूजन इसमें होता है, ठीक है। और देखिए यहां पे तो ये है छोटी ई की मात्रा, ये क्या है, एक डंडा रहेगा और इसकी सिरा जो है ना बाएं से दाएं की ओर इस तरह से झुकी हुई रहेगी, ठीक है। और यहां पे देखिए ये जो बड़ी ए की मात्रा है, ये यहां पे एक डंडा रहेगा सेम इसके जैसा, लेकिन इसका जो सिरा होगा अब दाएं से बाएं की ओर झुका हुआ रहेगा, ठीक है। तो आप इसको पहचान कर लीजिए, छोटी ई की मात्रा, ये बड़ी ई की मात्रा, ठीक है। इसके उच्चारण में कम समय लगेगा और इसके उच्चारण में इससे थोड़ा ज्यादा समय लगेगा, ठीक है। चलिए यहां पे देखिए अब छोटी ओ, तो उ की मात्रा जो है ना इस तरह का होता है, छोटी उ की मात्रा। इसके उच्चारण में जो है ना कम समय लगता है, जैसे छोटी ई का उच्चारण हम करते हैं ना उसी तरह से यहाँ पे छोटी उ का भी उच्चारण करेंगे, छोटा होगा उच्चारण इसका, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे बड़ी उ की मात्रा, तो बड़ी उ की मात्रा जो है ना इस तरह का होता है, ठीक है। इसके उच्चारण में कम समय लगेगा, इसके उच्चारण में जो है ना इससे थोड़ा ज्यादा समय लगेगा। तो आप इसको पहचान कर लीजिए, इस तरह का रहेगा तो छोटी यू की मात्रा, इस तरह का रहेगा तो बड़ी उ की मात्रा, ठीक है। चलिए आगे हम देखते हैं यहाँ पे री की मात्रा। तो री की मात्रा देखिए, री की मात्रा जो है ना इस तरह का होता है, आप इसको पहचान कर लीजिए, ठीक है। चलिए अगला यहाँ पे देखिए ए का मात्रा, यहाँ पे क्या होगा, एक एकले होगा, ठीक है। इसको हम एकार कहते हैं, क्या कहते हैं, एकार या एकले कहिए, ठीक है। तो ये जो है ना ए का मात्रा है, ठीक है, इसका उच्चारण ए होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आय का मात्रा, तो आय का मात्रा जो है ना यहाँ पे एक एकले है एकार, तो यहाँ पे लिख देंगे, और ए का जो है ना यहाँ पे इस ए का अगर हम इस एकले को हटा देते हैं तो बचेगा ए इस तरह का, तो इसका मात्रा एक होगा, यानी ठीक है, यानी ए पे एक एकले और आई पे डबल एकले रहेगा, तो इसको ए की मात्रा होगा और इसका उच्चारण जो होगा ना ए होगा, ठीक है। तो आप इसको अच्छे तरीके से पहचान कर लीजिए, एक एकले रहेगा ऊपर तो ए की मात्रा, डबल रहेगा तो ए की मात्रा, ठीक है। चलिए यहां पे देखिए अब ओ का मात्रा, ओ का मात्रा लिखना काफी इजी है। इस अ को हटा देंगे तो देखिए यहां पे बचेगा हमारा ओ, ओ की मात्रा बच जाएगा, यानी यहां पे नीचे एक डंडा रहेगा और ऊपर एक एकले रहेगा, यानी एकार, इसको हम एकार कहते हैं, इसको ओकार कहेंगे, ठीक है। तो ए जो होगा ना ओ की मात्रा होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे औ की मात्रा, तो इस अ को हटा देंगे तो औ का मात्रा मिल जाएगा, यहाँ पे एक डंडा रहेगा और दो यहाँ पे एकले रहेगा, तो ये क्या होगा, औ की मात्रा, इसको औकार कहते हैं, ठीक है। देखिए डंडा रहेगा नीचे और एक एकले रहेगा तो ओ की मात्रा, एक डंडा रहेगा, डबल ओकले रहेगा, दो एकले रहेगा तो क्या होगा, औ की मात्रा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अन या अम, ठीक है, तो देखिए यहाँ पे अ हट जाएगा, यहाँ पे बिंदी रहेगा, इस बिंदु को अनुस्वार कहते हैं, ठीक है, अनुस्वार। इसका उच्चारण कहीं कहीं पे आधा न होता है तो आधा म के रूप में होता है, इसको अन या अम कहते हैं, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पे अहा, तो देखिए इसका जो मात्रा होता है ना, यहाँ पे दो बिंदी रहेगा, एक ऊपर और एक नीचे, इसको विसर्ग कहते हैं, ठीक है। इसका जो उच्चारण होता है ह होता है, क्या होता है, ह होता है। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो है आप हिंदी की मात्रा को जो है ना आप लिखना सीख सकते हैं, साथ, साथ में जो है ना आप इसको पहचान भी कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए इसको जो है ना एक बार और हम रिपीट कर देते हैं ताकि आपको अच्छे तरीके से इसी class में समझ में आ जाएगा, ठीक है, ताकि आपको आगे जो है ना हिंदी की बारहखड़ी समझने में काफी ईजी हो जाए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए अ का कोई मात्रा नहीं होता है, यहाँ पे देखिए आ की मात्रा ये है, ठीक है, छोटी ई की मात्रा ये है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे बड़ी ए की मात्रा ये है, इस तरह का होता है, ठीक है, छोटी यू की मात्रा ये है, आप इसको पहचान करते जाइए, ठीक है। ये बड़ी ओ की मात्रा ये है, और यहाँ पे देखिए री की मात्रा ये, आप इस तरह से पहचान कर लीजिए। यहाँ पे देखिए ए की मात्रा एक एकले, ठीक है, तो ए की मात्रा, आई की मात्रा डबल एकले, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ओ, यहाँ पे नीचे एक डंडा रहेगा और इस पे ए की मात्रा रहेगा, यानी एकले रहेगा एक, तो क्या होगा, ओ की मात्रा होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए औ की मात्रा, एक डंडा नीचे रहेगा और इस पे डबल एकले रहेगा, नहीं दो एकले रहेगा तो क्या होगा, औ की मात्रा, ठीक है। यहाँ पे देखिए बिंदी रहेगा तो क्या होगा, ये अनुस्वार इसको कहा जाता है, ठीक है, ये अन या अम की मात्रा होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए अह की मात्रा, यहाँ पे दो बिंदी रहेगा, एक ऊपर और एक नीचे, ये इसको हम क्या बोलते हैं, विसर्ग कहते हैं, ठीक है। इसका जो उच्चारण होता है ह होता है, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप इसको बार बार या आप अपने कॉपी में इसको लिख करके अच्छे तरीके से पहचान कर लीजिए और इसको याद कर लीजिए, और साथ में इसको आप लिखना भी सीख जाइएगा, ताकि आप हिंदी पढ़ने के साथ साथ हिंदी लिखना भी आप सीखते रहिएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम इसका प्रयोग देखते हैं, किसी भी अक्षर पे इसका हम प्रयोग देखते हैं कि इसका प्रयोग जो है ना किसी अक्षर पे कैसे होगा, ठीक है। यानी इसी मात्रा का प्रयोग करते हुए हम हिंदी बारहखड़ी को हम सीखेंगे, ठीक है। तो चलिए यहां पे हम देखते हैं। तो पहला अक्षर हम क लेते हैं, ठीक है। तो यहां पे क देखिए, क हो गया, क पहला अक्षर, कोई भी बारहखड़ी हो, बारहखड़ी का जो पहला अक्षर होता है उसमें कोई मात्रा नहीं लगा रहता है, लेकिन इसमें अ का साउंड रहता है। देखिए यहाँ पे अ, अगर सिंगल कोई भी अक्षर रहेगा, इस पे कोई भी मात्रा नहीं लगा रहेगा, तो उसमें जो है ना अ की साउंड रहेगा, उसका उच्चारण अ की साउंड हम करेंगे उसमें, नहीं तो आधा अक्षर होगा, ठीक है। क ये पहला अक्षर है, इसमें कोई मात्रा नहीं है, लेकिन इसमें जो है ना अ की साउंड है, यहाँ पे अ की साउंड, ठीक है। चलिए अब हम देखेंगे यहाँ पे क पे hindi का यहां पे मात्रा जो है ना आ का, इसका हम प्रयोग करेंगे। देखिए कैसे करेंगे प्रयोग, अगर इसको समझ गए तो समझ जाइए आप hindi की बारहखड़ी पूरा समझ गए आप, और आसानी से आप चुटकी बजाकर उसको आसानी से लिख लेंगे और उसको आसानी से पढ़ना सीख जाइएगा। ठीक है, तो आप यहां पे ध्यान रखिएगा। ठीक है, क है, बस यहां पे क क लिखते जाएंगे और उसमें मात्रा लगाते जाएंगे, आपका काम बन जाएगा। ठीक है, देखिए यहां पे क और इस पे क्या करना है, आ की मात्रा का प्रयोग करना है। तो देखिए ये प्रयोग कैसे होगा, आ की मात्रा जो है ना किसी अक्षर के आगे इस तरह से लगता है। ठीक है, तो देखिए इसका उच्चारण बदल जाएगा। ये क्या था, क, अब यहां पे आ की मात्रा लग गया तो क्या होगा, का। क से क्या बन गया, का। यानी जिस अक्षर पे जो मात्रा लगेगा उस अक्षर के साथ उस मात्रा का भी उच्चारण करेंगे। ठीक है, यहां देखिए क से आ की मात्रा लगा तो क्या हो गया, का, यानी क में आ की मात्रा क्या बन गया, का। ठीक है, अब देखिए यहां पे क लिख देंगे और इसमें जो है ना क्या इसका प्रयोग करना है, छोटी ई की मात्रा का प्रयोग करना है। तो देखिए छोटी ई की मात्रा जो है ना अक्षर के बाएं इस तरह से लगता है, यहां पे एक डंडा रहेगा और इसकी सिरा जो है ना बाएं से दाएं की ओर इस तरह से झुकी हुई रहेगी। तो इसको हम पढ़ेंगे क से क्या बन गया, की। क्या बन गया, की। क्या बन गया, की। क से की। ठीक है, इसके उच्चारण में कम समय लगेगा। ठीक है, अब यहां पे देखिए, यहां पे क लिखेंगे और इस पे कौन सा मात्रा का प्रयोग करना है, बड़ी ई की मात्रा। ध्यान रखिए, आप पूरे फोकस हमारे इस class पे रखिए। आपको जो है ना hindi की मात्रा यदि सीख गए, पहचान कर लिए, तो आपको जो है ना hindi barakhadi लिखना और पढ़ना दोनों इजी हो जाएगा। सब चुटकी बजा करके हम कह रहे हैं ना, चुटकी बजाकर आप इसको लिखना और पढ़ना दोनों सीख जाइएगा। तो यहां पे देखिए, चलिए अब इसमें जो है ना हम बड़ी ई की मात्रा का प्रयोग करना है। आप इसको इस तरह से पहचान कर लीजिए और लिखना सीख जाइए कि आपको अंजादी बिना देखे हुए किसी भी तरह से आप कोई भी मात्रा हो उसको आप आसानी से पहचान कर लें और किसी भी अक्षर पे उसको आसानी से लिख करके उसको पढ़ना सीख जाए। ठीक है, चलिए यहाँ पे देखिए, इसमें हमको बड़ी ई की मात्रा का प्रयोग करना है। तो देखिए बड़ी ई की मात्रा जो है ना किसी अक्षर के इस तरह से दाएं इस तरह से इसका डंडा एक लगता है और इसकी सिरा जो है ना दाएं से बाएं की ओर इस तरह से झुकी हुई रहेगी। ठीक है, तो इसका उच्चारण होगा की, क से की, इसके उच्चारण में कम समय लगेगा की, और इसके उच्चारण में की, यानी इससे थोड़ा ज्यादा समय लगेगा। ठीक है, अब देखिए यहां पे हम अक्षर क लिए, अब क में जो है ना छोटी उ की मात्रा का प्रयोग करना है। तो देखिए छोटी उ की मात्रा जो है ना अक्षर के नीचे इस तरह से लगता है। ठीक है, तो इसको हम पढ़ेंगे कु, क्या पढ़ेंगे, कु। ठीक है, चलिए अब देखिए यहां पे क लिखेंगे और इसमें जो है ना बड़ी उ की मात्रा का प्रयोग करेंगे। तो देखिए कैसे करेंगे, इस तरह से बड़ी उ की मात्रा का प्रयोग होगा। ठीक है, तो ये बनेगा कु। ठीक है, इसके उच्चारण में कम समय लगेगा, इसके उच्चारण में इससे थोड़ा सा ज्यादा समय लगेगा। देखिए कु, कु, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हम क में री की मात्रा का प्रयोग करेंगे, तो देखिए कैसे होगा। तो री की मात्रा जो है ना इस तरह से प्रयोग किया जाता है, तो इसको पढ़ेंगे क्री, करी नहीं पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? क्री, ठीक है। क्या होगा? क्री होगा। क में री की मात्रा क्री, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क और क पे जो है ना ए की मात्रा का प्रयोग करना है, तो देखिए कैसे होगा। यहाँ पे एक एकले लिख देंगे तो क्या होगा, क से ए की मात्रा लग गया इस पे, तो क्या होगा, के हो गया। क्या हो गया? के। क पे ए की मात्रा क्या हो गया? के हो गया, ठीक है। अब चलिए यहां पे देखिए क, क पे आई की मात्रा का प्रयोग करना है, तो क्या होगा, यहां पे दो एकले यहां पे ऊपर इस तरह से हम लिख देंगे, तो क्या होगा, कै। एक एकले रहेगा तो के, डबल रहेगा तो कै, यानी आई की मात्रा का उच्चारण होगा, ठीक है। अब देखिए यहां पे क और इसमें जो है ना ओ की मात्रा का प्रयोग करना है, तो देखिए इसका जो डंडा होगा ना, ये डंडा अक्षर के आगे इस तरह से लगेगा, ठीक है। और यहाँ पे एक एकले चलाएगा ये वाला, तो ए बन गया को, क से को बन गया, यानी क में ओ की मात्रा लग गया तो क्या बन गया, को बन गया, ठीक है। चलिए अगला यहाँ पे देखिए क और इसमें औ की मात्रा का प्रयोग करना है, तो यहाँ पे एक डंडा लगा दिए और इसमें दो एकले हैं तो यहाँ पे लिख दिए, तो देखिए यहाँ पे क, आप इसको पहचान कर लीजिएगा, किसी भी अक्षर पे लगा रहे इस तरह से एक डंडा रहे और इसमें ओ की मात्रा लगा है तो उस अक्षर के साथ ओ की मात्रा का उच्चारण करिए। जैसे क पे लगा है तो को, और क पे एक डंडा रहेगा इस तरह से और इसमें दो एकले रहेगा तो औ की मात्रा है, ठीक है। तो क पे औ की मात्रा लगा तो क्या होगा, कौ, ठीक है। यहां पे देखिए क, क के ऊपर एक बिंदी चलेगा अनुस्वार, तो इसका उच्चारण कन या कम होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क और इस पे अह की मात्रा आ गया, यहाँ पे दो बिंदी, तो इसको क्या पढ़ेंगे हम, कह। क्या पढ़ेंगे, कह। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो है आप किसी भी अक्षर पे, यानी हिंदी का कोई भी व्यंजन हो क से ज्ञ तक, आप जो है ना इसका प्रयोग करते हुए, यानी किसका प्रयोग करते हुए, हिंदी की मात्रा का प्रयोग करते हुए आप किसी भी अक्षर का आप बारह खड़ी आसानी से आप लिख लेंगे, ठीक है। यहां पे देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, यहां पर तेरह है अक्षर, तो आप इसको तेरह खड़ी नहीं बोलेंगे, बारह खड़ी ही बोलेंगे, क्योंकि हमने जो है ना एक एक्स्ट्रा पढ़ाया है, बताया है री की मात्रा, ठीक है। क्योंकि हिंदी में जो है ना री की मात्रा का पढ़ना होता है, इसीलिए जो है ना हम आपको यहाँ पे बता दिए हैं। बहुत सारे कमेंट करके ये मत बताइएगा कि सर आपने बारह खड़ी बोला है लेकिन इसमें जो आप तेरह खड़ी बताए हैं, तो मैं पहले भी आपका कन्फ्यूजन मैं दूर कर दे रहा हूं, क्योंकि मैंने एक एक्स्ट्रा जो मात्रा है री की मात्रा इसको हम बताए हैं, ठीक है। और इसका बारह खड़ी में भी प्रयोग करेंगे हम, ठीक है, क्योंकि इसका हिंदी में प्रयोग होता है, क्योंकि इसका प्रयोग मिलेगा तो आप इसको आसानी से पढ़ देंगे या उसको आप आसानी से लिख देंगे, ठीक है। चलिए इसको हम एक बार और रिपीट कर देते हैं ताकि आप अच्छे तरीके से इसको याद कर लें और इसको समझ भी लें, ठीक है। देखिए यहाँ पे क, इसमें कोई मात्रा नहीं लगा है, लेकिन इसमें अ की साउंड है क, और इसमें जो है ना का, इसमें आ की मात्रा लगा है तो का, की, इसमें छोटी की मात्रा की, की, इसमें बड़ी ई की मात्रा लगा है, ठीक है। को, इसमें छोटी यू की मात्रा लगा है, कु, कु, इसमें बड़ी उ की मात्रा लगा है तो कु, ठीक है। क्री, इसमें री की मात्रा लगा है, क्री, इसको क्या पढ़ेंगे? के, क्योंकि इसमें ए की मात्रा लगा है, के, काय, आई की मात्रा, को, ओ की मात्रा लगा है, कौ, औ की मात्रा इसमें लगा है, कन या कम, इसमें अन या अम की मात्रा लगा है, कह, इसमें अह की मात्रा लगा है, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप इसको आसानी से पढ़ लेंगे, ठीक है। चलिए एक बार और हम इसको पढ़ाते हैं। क, का, की, की, को, कु, क्री, के, कै, को, कौ, कन या कम, कह। इस तरह से जो है आप क से ज्ञ तक आप किसी भी व्यंजन अक्षर पे इन सभी मात्राओं को बारी-बारी से प्रयोग करते हुए आप उनका बारहखड़ी लिखना सीख सकते हैं और उसको याद भी आप आसानी से कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पे ख का हम लिए, ख, इसमें पहला अक्षर है तो अ की साउंड लगेगा, खा, इसमें आ की मात्रा लगाना है तो खा हो गया, ख पे छोटी की मात्रा लगाना है तो क्या हो गया, खी हो गया, ख पे बड़ी की मात्रा लगाना है तो खी हो गया, ख में छोटी यू की मात्रा लगाना है तो खू हो गया, ख में छोटी बड़ी ऊ की मात्रा लगाना है तो खू हो गया। अंजादी आप इसको याद कर लीजिए, पहचान कर लीजिए, उसके बाद आप अंजादी इसको लिखना शुरू कर दीजिए और पढ़ना। ख में री की मात्रा लगा खिरी, ख में ए की मात्रा तो खे, ख पे आई की मात्रा तो खाए, ख पे ओ की मात्रा खो, ख पे औ की मात्रा खो, ख पे अन, अन की मात्रा याम की मात्रा तो खन या खम, ख पे अह की मात्रा तो ख। तो आप जो है ना इसी तरह से जो है ना बारी बारी से आप इसका प्रयोग करते हुए मात्रा का आप किसी भी अक्षर का आप बारह खड़ी आसानी से लिखना सीख सकते हैं और उसको पढ़ना भी सीख सकते हैं। तो इससे पहले यानी हिंदी बारह खड़ी सीखने से पहले आपको सबसे पहले हिंदी की मात्रा को जो है ना आपको सीखना पड़ेगा। किसको? हिंदी की मात्रा को जो है ना आपको सीखना पड़ेगा, पहचान करना पड़ेगा और इसको याद करना पड़ेगा और इसका उच्चारण को भी ध्यान रखना पड़ेगा कि कौन से मात्रा का उच्चारण किस तरह से हो रहा है, किस पे थोड़ा कम उच्चारण हो रहा है, किस पे थोड़ा खींचकर उच्चारण हो रहा है, यानी लंबा हो रहा है। तब जाकर जो है ना आप हिंदी बारहखड़ी को शुद्ध शुद्ध लिखना और पढ़ना दोनों सीख सकते हैं। यदि जब आप दोनों को, इन दोनों को आप शुद्ध शुद्ध पढ़ना लिखना सीख गए तो आप हिंदी को भी आसानी से शुद्ध शुद्ध पढ़ना और लिखना सीख जाएंगे। तो चलिए अब हम हिंदी की बारह खड़ी को सीखना शुरू करते हैं, यानी क से ज्ञ तक। फिर से हम जो है ना आपको हिंदी बारहखड़ी को पढ़ना यहाँ पे हम सिखाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए आपको चलना पड़ेगा मोबाइल के स्क्रीन पे।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे अब देखिए, यहाँ पे जो है ना आपको क से ज्ञ तक हिंदी बारहखड़ी को जो है ना पढ़ना यहाँ पे हम सिखाएंगे, ठीक है। अब साथ में जो है ना लिखने का भी आप प्रैक्टिस कर लेना। तो यहाँ पे देखिए, जैसे यहाँ पे अ आ है, इसके जस्ट नीचे मात्रा दिया है, इसी मात्रा का प्रयोग करते हुए हम क से ज्ञ तक सीखेंगे। तो चलिए यहाँ पे देखिए हम क से शुरू करेंगे। तो सबसे पहले हम क का kakahara देखते हैं। क, का, की, की, कु, कु, क्री, के, कै, को, कौ, कन या कम, कह। अब यहाँ पे ख का kakahara यहाँ पे सीखेंगे। ख, खा, खी, खी, खु, खू, ख्री, खे, खाए, खो, खाओ, खन या खम, खह। अब ग का ग, गा, गी, गी, गु, गु, ग्री, गे, गए, गो, गौ, गन या गम, गह। घ का घ, घा, घी, घी, घु, घू, घ्री, घे, घाय, घो, घाओ, घन या घम, घ। यहाँ पे जो है ना अंग का kakahara हम नहीं सीखेंगे क्योंकि अंग का प्रयोग जो है ना hindi में नहीं होता है। तो यहाँ पे देखिए च का करेंगे, च, चा, ची, ची, चू, चू, चिरी, चे, चै, चो, चौ, चन या चम, चह।
छ का छ, छा, छी छी, छु छू, छ्री, छे, छै, छो, छौ, छन या छम, छह। चलिए आगे हम और भी पढ़ना सीखते हैं। अब ज का पढ़ेंगे यहाँ पे kakahara. ज, जा, जी जी, जू जू, ज्री, जे, जय, जो, जौ, जन या जम, जह। अब झ का झ, झा, झी झी, झू झू, झ्री, झे, झै, झो, झौ, झन या झम, झह। ट का ट, टा, टी टी, टू टू, ट्री, टे, टै, टो, टौ, टन या टम, टह। यहाँ पे झ के बाद जो है ना इया का ककारा हम नहीं पढ़े हैं क्योंकि इसका भी प्रयोग हिंदी में नहीं होता है। तो चलिए आगे यहाँ पे देखिए, ठ का ककारा यहाँ पे हम सीखेंगे। ठ, ठा, ठी ठी, ठू ठू, थ्री, ठे, ठाए, ठो, ठौ, ठन या ठम, ठह। अब ड का ड, डा, इसको र भी पढ़ता है, र, रा, री री, रू रू, री, रे, रै, रो, रौ, रन या रम, रह। इसको आप ड, डा, डी डी इस तरह से आप भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए ढ का ढ, ढा, ढी ढी, ढू ढू, ढ्री, ढे, ढाए, ढो, ढौ, ढन या ढम, ढह। अब अण का अण, अणा, इणी, इणी, उणु, उणु, इनरी, अड़े, अड़े, अणो, अणो, अड़न या अड़म, अड़ह। अब त का त, ता, ती, ती, तो, तू, त्रि, ते, तय, तो, तौ, तन या तम, तह, थ, था, थी, थी, थु, थू, थ्री, थे, थाए, थो, थौ, थन या थम, थह। अब द का द, दा, दी, दी, दु, दू, द्री। देखिए यहाँ पे द के नीचे जो है ना री की मात्रा इस तरह से है, तो आप यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा, इस तरह से लिखा है तो द्री इसको पढ़ेंगे। दे, दय, दो, दौ, दन या दम, दह, ध, धा, धी, धी, धु, धू, ध्री, धे, धाय, धो, धाओ, धन या धम, धह। चलिए आगे हम और भी पढ़ना सीखते हैं। अब न का kakahara सीखेंगे। न, ना, नी, नी, नु, नु, निरी, ने, नय, नो, नौ, नन या नम, नह, प, पा, पी, पी, पु, पू, प्री, पे, पय, पो, पौ, पन या पम, पह, फ का फ, फा, फी, फी, फु, फू, फ्री, फे, फय, फो, फौ, फन या फम फह। ब का ब, बा, बी बी, बु बू, ब्री, बे, बै, बो, बौ, बन या बम बह। भ का भ, भा, भी भी, भू भू, भ्री, भे, भय, भो, भौ, भन या भम भह। म का म, मा, मी मी, मो मू, मृ, मे, मै, मो मौ, मन या मम मह। य का य, इसको आप ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि य का बारहखड़ी जो है ना जल्दी याद नहीं होता है। आप इसको ध्यान से देखिए। य, या, यई यई, यु यू, इरी, ये, य, यो यौ, यन या यम यह। र का र, रा, री री, रु रू, री रे, रै, रो, रौ, रन या रम रह। ल का ल, ला, ली ली, लु लू, लिरी, ले, लय, लो लौ, लन या लम लह। व का देखिए, व, वा, वी वी, उ ऊ, विरी, वे, वै, ओ, वौ, वन या वम वह। तालव्य श का देखेंगे यहाँ पे क्या कहा है, जिसका श उच्चारण होता है। श, शा, शी शी, शु शु, श्री, शे, शै, शो, शौ, शन या शम शह।
यहाँ पे मूर्धन्य श का देखिए, इसका भी श उच्चारण होता है। श, शा, she, she, शु, शु, श्री, शे, शय, शो, शौ, शन या शम, शह। यहाँ पे दंत स का यहाँ पे हम ककारा सीखेंगे, जिसका उच्चारण स होता है। स, सा, सी, सी, सु, सु, श्री, से, सै, सो, सौ, सन या सम, सह। ह का ककारा यहाँ पे देखेंगे। ह, हा, ही, ही, हो, हु, हिरी, हे, है, हो, हौ, हन या हम, ह ह। यहाँ पे छ का हम ककारा देखेंगे, यानी सीखेंगे। छ, छा, छी, छी, छु, छु, छ्री, छे, छै, छो, छौ, छन या छम, छह। त्र का यहाँ पे हिंदी बारहखड़ी सीखेंगे। त्र, त्रा, त्रि, त्रि, त्रु, त्रु, त्रि, त्रे, त्रय, त्रो, त्रौ, त्रन या त्रम, त्रह। अब यहाँ पे लास्ट ज्ञ का क्या हम सीखेंगे बारहखड़ी। ज्ञ, ज्ञा, ज्ञई, ज्ञई, ग्यू, ग्यू, ग्री, ज्ञे, ज्ञय, ज्ञो, ज्ञौ, ज्ञन या ज्ञम, ज्ञ। तो फ्रेंड्स आज के इस Master class-2 में बस इतना ही। आप जो है ना आज के इस क्लास को एक बार और रिपीट कर लीजिए, ताकि आपको जो है ना हिंदी की मात्रा और हिंदी की बारहखड़ी अच्छे से याद हो जाए और उसको लिखना भी आप सीख जाए, ताकि आगे आपको हिंदी पढ़ने और लिखने में किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम न हो। यदि दोबारा भी आपको समझ में नहीं आता है तो आप इसको तिबारा देखिएगा, यानी बार बार इसको देखिएगा, तब तक आपको समझ में न आए। तो चलिए आज की क्लास में बस इतना ही। तो फ्रेंड्स आज का यह मास्टर क्लास आपको कैसा लगा है प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आज की इस क्लास को जो है ना अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिए, ताकि वे भी घर बैठे आसानी से इस क्लास के माध्यम से हिंदी पढ़ना सीखते रहे। जय हिंद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट Master class-3 में।